हेलो फ्रेंड्स ओम साहिराम आज मैं आपको यह फ्रॉक बनाना बताने वाली हूँ इस फ्रॉक को मैं दो भागों में बताऊंगी बनाना पहले भाग में चोली और दूसरे भाग में घेरा यह देखे फ्रॉक यह देखे यह दूसरे तरफ से है और यह एक से लेकर ढाई तीन साल के बच्चों को हो जाएगा बेबी फ्रॉक है यह चोटे बच्चों की फ्रॉक है यह देखे एक तरफ का यह है और दूसरे तरफ का यह देखे आप किसी भी तरफ से पहना सकते हैं इसको यह मैंने यहाँ पे फूल लगाया हुआ है इसको बना के यह दोरी लगी हुई है यह पीछे से खुल जाता है यह खुलने वाला है यह जैसे बच्चे को पहनने में कोई दिक्कत ना हो इसको यह ऐसे डोरी बन कर दिए आप जहाँ इसको आगे भी रख सकते हैं इसको पीछे भी कर सकते हैं तो चलिए पहले हम लोग यह उपर का हिससा चोली बनाते हैं इसका पार्ट वन में यह मैं आपको बताऊंगी यह बनाना कैसे बनाते हैं ये फ्राग का यह पार्ट वन का ये ऐसे मैं बताऊंगे आपको बनाना इसको ये देखिए पीछे से खुला भी है ये चले फिर इसको बनाते हैं आप इसको बना ये कुछ भी स्वेटर बनाएए या कुछ भी बनाएए उसका ये पहले उपर वाला हिस्सा है आप ये देखिए पहले इसको हम लोग बनाते हैं चले इसको बना लेते हैं फिर बार में यहां से फ्रॉक बन जाएगी ये देखिए ये बाजू है ये आगे और पीछे की चोली है और ये दूसरी बाजू है ये चले ये बनाते हैं फिर चोली बनाने के लिए मैंने 60 चेन बनाएं पहले एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ ऐसे से पहले 60 चेन बना लेती हैं फिर आगे बताती हैं ये देखिए 60 चेन बना लिए मैंने 60 चेन बनाने के बाद अब इसको हमें 4 भागों में बाटना है तो 14 चौदा ये डबल क्रोशिया का 4 भाग में बाटेंगे 14 चौदा के हिसाब से हो गए 56 और जो 4 चेन बचेंगे उसमें हम को यहां से डबल डबल क्रोशिया भी इनके जाली निकालनी है कंदो के लिए ये देखे ये साथ बिन लिया है दो चार्ट 6 एक साथ साथ बिनने के बाद आठ में हमें दो बाटन डबल क्रोशिया बिनना है ये देखे एक बाटन बिना अब दो चेन एक दो चेन और ये फिर उसी में जिसमें बीना है इसे में फिर ये हो गया दो डॉबल को उसी अब फिर चौधा ये देखिए चौधा बीन लिया अब फिर हम अगली चेन में दो डॉबल क्रोशिय बनाएंगे एक बनाने के बाद दो चेन एक दो चेन और फिर इसी में एक डॉबल क्रोशिय और फिर आगे चौधा बीनेंगे फिर ये वाला हिस्सा बनाएंगे ऐसे से हमें पूरे चार बना दो और बनाने ये देखिए, ऐसे आएगा ये जो हमने ये खुला हुआ है, साथ यहाँ फिर ये बनाया फिर 14 फिर बना फिर 14 और फिर ये बना और 14 फिर ये तीन बार 14 14 के बनेंगे और दो बार साथ साथ के दोनों मिलके 14 हो गए इसी तरह से हमें बनाना है ये ऐसे ऐसे हमें 11 लाइने बनानी है ये देखिए पास साथ साथ बिन लिए साथ के बाद फिर आठवे में एक डबल क्रोशिया फिर दो चेन फिर डबल क्रोशिया फिर ऐसे 14 फिर बनाना है ऐसे चलिए अगली लाइन बनाते हैं अगली लाइन देखिए अब यहाँ एक बढ़ जाएगा हर लाइन में एक बढ़ेगा इधर वाले में एक एक बढ़ेगा यह जो हमने चौदा बनाएं इसमें दो नो और बढ़ेगा देखिए साथ बिनने के बाद आठ में के लिए यह इसके उपर जो है इस जाली में भी बनाएंगे यह हो गया आठ आठ बनाने के बाद अब इसमें बनाना है इसमें एक डबल क्रोशिया फिर एक दो चेन फिर इसी में एक डबल क्रोशिया और फिर अब इस चेन में इसके उपर ये वाला जो है, ये, इसके उपर ये, अभी पहले में 14 बनाये थे, इस लाइन में अभी ये 16 हो जाएंगे, देखिए, चार, पांच, ये देखिए, ये बना लिया है फिर, 2, 4, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, और ये, इसके उपर बनाएंगे, तो हो गया 16, दूसरी लाइन में हो गया 16, अभी इसमें फिर ऐसे बनाएंगे, जैसे भी बनाया है, एक डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर ये डबल क्रोशिया, अभी यहाँ हो जाएगा 8, ये हमने 7 से शुरू क किया था, ये देखिए, ये देखिए, ये बन गया, ये चार ये बनेंगे, ये हमारे ऐसे ये पीछे का है, आप चाहे पीछे का रखिए, चाहे आगे भी खोल सकते हैं, और ये दोनों मिला के ऐसे बाजू बन जाएगा, ये वाला बाजू हो जाएगा, ऐसे और ये आप च बनने लगा, अब ये पूरा ऐसे बनेगा, चोली बनेगी, ऐसे हम बढ़ाते जाएंगे यहां से, जो चेन हमने बनाईए, ये वाला, ये वाला बढ़ाते जाएंगे, ऐसे, चारो तरप से, तो ये बन जागा, जितना हमको चोड़ा ये रखना है, फ्राक के उपर का हिस्सा, उतना हम बना लेंगे, उसके बाद नीचे फिर घेर बनाएंगे, ये देखें फ्रांट्स, ये मैंने चोली बना लिए, हमने इत्ती बड़ी बनाईए, आप छोटी भी बना सकते हो, आप बड़ी भी बना सकती हो, जितना भी आपका, आपकी मर्जियों बनाने की, बहुत ल चार पांच छे साथ आट नो दस दस लाइन का बनाया ग्यारवी लाइन में इसको हम चोली और ये बाजू अलग कर देंगे इसको ये देखिए इतना बिन लेते हैं पहले इस वाले तक फिर बताती है यह देखिए यहां तक हमने वैसे बिनना जैसे अभी तक बिन रहते बिन लिया अब इसमें हमको 1 बनाना है डबल करूछिय ँख बनाए और अब इस हिस्से को चोड़ देना इस वाले को चोड़के इसको एसे मूड लिए और इसके साथ इन दोनों को एक साथ रखे और इन दोनों को दोनों पार्ट को लेकर एक डबल क्रोशिय बनाना यह बना लिए यह देखे यास्तिन आपकी अलग हो गई फिर इसमें एक डबल क्रोशिय और बनाना यह अब जैसे बना रहे थे सब में ऐसे बनाना है सिंगल सिंगल यह देखिए यहां से लेके यह पूरी चोली हमने सिंगल कुरुशिया बुन लिया अब यह जाली वाला हिस्सा आया इसमें फिर एक बुनेंगे जबल कुरुशिया और एक बुनने के बाद अब हम इसको ऐसे जोड लेंगे पीछे वाले को साथ में लेकर एक जबल कुरुशिया और बुनेंगे और फिर इस वाले में एक बार और बुनेंगे यह देखिए यह देखिए पूरा बुन गया यह चोली बन गया सब अलग हो गया पार्ट पीछे का है फिर खुला वाला इस्सा है आप चाहे इसको पीछे रखते हैं नहीं he आगे भी रख सकते हैं इसमें बॉडर बना के यह देखी दर से भी यह देखे यह बाजू अलग हो गई यह बाजू और यह बाजू आप फुल बनाना चाहें, फ्रॉग को फुल बनाना चाहें, तो यह आस्तीन नीचे बनाते चले जाएं, इतना ही, इतना, यह आस्तीन बन जाएगा, इधर से और इधर से, और यहाँ पर फ्रॉग, फ्रॉग बनाना है, तो अभी मैं अगले पार्ट में आपको बताने वाली ह बनाना है तो इसको आप सिधा सिधा बिनते चले जाएंगे तो स्वेटर बन जाएगा ये बन गया चोली बन गई फ्रॉक की अब सेकेंड पार्ट में आपको मैं घेर बनाना बताऊंगी इसमें आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें कमेंड करें और सस्क्राइब करना किये हो तो प्लीज सब्सक्राइब भी करें थैंक यू